एक स्कैम हुआ है जेकेपीएसआई का, अभी तक उस पर कोई वर्डिक्ट नहीं आया, आगे क्या होगा, जॉब्स मिलेंगी नहीं मिलेगी।
आमतौर पे ऐसा होता है कि एग्ज़ाम के अंदर स्कैम होता है, यहाँ एग्ज़ाम होने से पहले ही इन्होंने स्कैम करके बैठ गए थे।
ऐसी कंपनी को टेन्योर देना ये मॉरली एंड लीगली राइट नहीं था। जो ऑफिसर्स वगैरह ये बैठे हुए थे JKSSB के, एक इनका हाथ भी हो सकता है इसमें।
JKSSB के ऑफिशियल्स का हाथ क्यों नहीं है? सिग्नेचर करने वाले हाथ ही नहीं के हैं।
बाकी स्टेट्स के कंपैरेटिवली जम्मू कश्मीर में अनएम्प्लॉयमेंट रेट सबसे हायर है, लेकिन गवर्नमेंट उसको कभी भी एग्री नहीं कर पा रही है।
ये ज़्यादा डिनाई इसलिए करना पड़ गया है कि हम कहीं तो टॉप करते नहीं हैं और जहां हम टॉप कर रहे हैं वहां टॉप नहीं करना चाहिए। ये कहते हैं कि पिछले तीन सालों में हमने तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी।
बिल्कुल।
पहले दो सालों में कह रहे थे तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी, अब तीसरा पूरा हो गया तो कह रहे हैं हम तीन सालों में तीस हज़ार, ऐसे ही चौथा पूरा हो जाएगा हमने चार सालों में तीस हज़ार नौकरियाँ दी। जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी हैं, उनकी चेयरमैनशिप में एक मीटिंग होती है जहां ये डिसाइड किया जाता है कि पेपर सीबीटी मोड में होगा। तो उसमें सामने दिखता है कि कोई पर्सनल इंटरेस्ट, अगर ये इतना सिक्योर है तो फिर यूपीएससी उसमें क्यों नहीं इसको अडॉप्ट किया जा रहा है। वो पीडीएफ आएगी, तीस बत्तीस पेज रहते हैं सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन में, वो आप देखो कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर आपको मिल जाए। अगर टेक्निकल ग्लिच यहाँ पे हुए हैं, जो बाद में एलजी साहब भी कह रहे थे कि इनका सिस्टम सिक्योर नहीं था, जांच तो उसकी बनती है ना, जांच तो होनी चाहिए। जांच को लेके क्यों इतनी कोताही क्यों, और इस सवाल पे कि आंसर की लीक हुआ इसको लेके बचते क्यों है?
Podचीत के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो जम्मू कश्मीर के यूथ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एक ऐसा टॉपिक जो पिछले कुछ सालों से काफ़ी सुर्खियों में है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जो हमारे यहाँ के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उनके स्कैम को लेके। हम अक्सर देखते हैं कि अ, लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं, उसके बाद ही स्कैम जो है वो बाहर निकल के आ रहा है। आखिर क्यों JKSSB द्वारा उन्हीं कंपनियों को वापस से रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई जो अ, बाकी स्टेट्स में ब्लैक लिस्टेड थी? जी हाँ, इन सब पे आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं Activist Vinkal Sharma.
सर कैसे हैं आप?
तुम ठीक, बढ़िया।
हम स्टार्ट JKSSB के स्कैम्स वगैरह जो चल रहे हैं अभी तब से लास्ट के तीन चार सालों से, उसी पे बात करना स्टार्ट करते हैं हम कि पिछले चार सालों में JKSSB ने कहीं ज़्यादा एग्ज़ाम्स कराए हैं, बट जो स्टार्टिंग फेज़ में एग्ज़ाम्स हुए हैं कोई कैंसिल हो चुका है पूरा, कोई स्क्रैप हो चुके हैं एंड कुछ का भी केसेस चल ही रहे हैं। तो जैसे गवर्नमेंट ने ये कहा था कि एब्रोगेशन के बाद हम बहुत सारी वैकेंसीज वगैरह जॉब्स वगैरह हम प्रोवाइड करेंगे, बट उसका एकदम जो उन्होंने तब वादे किए थे एंड अब की क्या हालत है वो आपके सामने है। तो क्या कहना चाहते हैं आप इस पर?
गवर्नमेंट ने जो प्रॉमिस किया था वो तो है, ऐसा नहीं है कि उसने प्रॉमिस जो किया उसने एडवर्टीजमेंट्स नहीं निकाली, एडवर्टीजमेंट्स निकाली, कुछ तो सिर्फ एक एडवर्टीजमेंट बन के ही रह गई। मतलब जॉब्स उन्होंने कहा कि जॉब्स हम देंगे, अब उसमें उन्होंने ये क्लियर नहीं किया कि सिर्फ एडवर्टीजमेंट करके छोड़ देंगे तो वो जॉब्स होंगी या फिर उनको फाइनल एंड जिसको ज्वाइनिंग तक पहुंचाने वाली को हम उसी को जॉब बोलेंगे।
आप एडवर्टीज़मेंट देखेंगे तो बहुत सारी एडवर्टीज़मेंट्स आई हैं, मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है सरप्राइजिंग था इतनी ज़्यादा एडवर्टीज़मेंट और इतने बड़े नंबर में आना। आप फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट की एक पोस्ट थी, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट था, क्लास फोर्थ था, यहाँ क्लब करके इतना ज़्यादा मतलब आठ हज़ार के आसपास जो पोस्ट आना, तो डेफिनेटली जो उन्होंने कहा था वो उन्होंने किया। बट उनके कहने के पीछे, क्योंकि असल में तो यही मतलब था जब जॉब ज्वाइनिंग हो जाएगी किसी कैंडिडेट की, जब उसको हायर कर लेगी गवर्नमेंट तो ही उसको जॉब मानेगी, अनलेस जब हायर नहीं करती है उसको, उसको ज्वाइनिंग नहीं मिलती है, तब तक तो वो सिर्फ एक एडवर्टीज़मेंट है, वो प्रोसीजर में अटकी रह गई, ज़्यादातर प्रोसीजर में अटकी रह गई। कुछ तो सिर्फ एडवर्टीज़मेंट हुई, उसके बाद जो एग्ज़ाम हुई नहीं। क्लास फोर्थ को लेके एक एडवर्टीज़मेंट थी, दो दो बार रिजल्ट आए, उसमें भी कई होंगे अभी वो चल रहे हैं। अभी शायद अभी कुछ दिन पहले मैंने देखा कि उसमें रिकमेंडेशन क्लियर हुई है कईयों की। ऐसे ही पंचायत अकाउंट असिस्टेंट है जो कंप्लीट हो गया। इसके अलावा जो कोर्ट केसेस में अभी पेंडिंग है जो रिक्रूटमेंट्स, वो भी उसी का एक पार्ट थी जो पेंडिंग है स्कैम्स के कारण। स्कैम तो खैर मतलब जब सीबीआई इन्वेस्टिगेट कर रही थी वो तो ये भी कह रही, उसने तो ये भी कहा कि पंचायत के पेपर में भी धांधली हुई थी, सामने नहीं आए तथ्य, सामने नहीं रखे उन्होंने, वो बात एक अलग है। लेकिन हाँ, ये कहीं मतलब ये सच है कि कुछ रिक्रूटमेंट्स उन्होंने कंप्लीट कर दी, कुछ मझधार में लटकी और कुछ तो कैंसिल करने पड़े।
लेकिन एक जैसे अभिजीत ने एब्रोगेशन की बात की, तो क्या एक ये रीज़न था एब्रोगेशन, मतलब आर्टिकल को हटाने का कि एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद कुछ ही महीनों के बाद एक डेटा भी आया था कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट जम्मू कश्मीर में सबसे हाईएस्ट है अभी तक, बाकी स्टेट्स के कंपैरेटिवली जम्मू कश्मीर में अनएम्प्लॉयमेंट रेट सबसे हायर है, लेकिन गवर्नमेंट उसको कभी भी एग्री नहीं कर पा रही है, अभी भी एग्री नहीं किया है, अभी भी कह रही है कि हाँ उस पर हियरिंग चल रही है उस पर। लेकिन जो यूथ है ना जम्मू कश्मीर का, वो तब भी लटका हुआ था, अब भी लटका हुआ है, और आगे फ्यूचर में कितनी देर तक वो अपनी नौकरियों को तरसेगा उसके बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं आती।
देखो गवर्नमेंट तो डिनाइल, ऑब्वियसली उसके अगेंस्ट कोई डाटा आता है तो वो डिनाइल मोड पे रहती ही है। ये आज का नहीं है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, बाकी स्टेट गवर्नमेंट की बात करें, डिनाइल मोड पे रहती है। इन्होंने ये ज़्यादा डिनाई इसलिए करना पड़ गया है कि हम कहीं तो टॉप करते नहीं हैं और जहां हम टॉप कर रहे हैं वहां टॉप नहीं करना चाहिए, तो ऑब्वियसली इनको वो डिनाई ही करना है, आज भी करते हैं। और ये ये कहते हैं कि पिछले तीन सालों में हमने तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी।
बिल्कुल।
तीन सालों में तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी। पहले दो सालों में कह रहे थे तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी, अब तीसरा पूरा हो गया तो कह रहे हैं हम तीन सालों में तीस हज़ार, ऐसे ही चौथा भी पूरा हो जाएगा, हमने चार सालों में तीस हज़ार नौकरियाँ दी। बट क्या अगर हम एवरेज भी माने तीन साल में पर ईयर टेन थाउजेंड जॉब्स कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जब दो साल के लिए शट डाउन रहा एकदम से, कोई रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम नहीं हुआ, कोई जॉब नहीं दी गई, तो वो अकमुलेट भी तो हुआ। तो आपने जस्ट उसको पहले अकमुलेट किया, उसके बाद उसको दोबारा से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया उसको, तो आप ये अपने ऊपर एक मेडल मत चिपकाओ कि आपने तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी।
तीस हज़ार नौकरियों का भी अगर आप वो जो आंकड़ा है इनको दे, इनका देखेंगे तो उसमें भी ये मतलब लोगों को उलझाते हैं। लोकसभा में बोल देते हैं बीस हज़ार, बाईस हज़ार, फिर अगली बार लोकसभा में बोल देते हैं कि चौबीस चौबीस हज़ार दिए हैं। फिर एल जी साहब बोलते हैं तो वो कहते हैं हमने अट्ठाईस हज़ार दी। फिर बोलते हैं दोबारा से जब तेईस में पहुँचते हैं दो हज़ार तेईस में तो ये कह देते हैं कि हमने तीस हज़ार नौकरियाँ दी। हम उसको ऑब्जर्व जो है ऑब्जर्व कर रहे थे जब। ऐसा नहीं है कि मतलब हमने, हम मैं चार स्टेटमेंट जो कह रहा हूँ, दो तो लोकसभा में ऑन रिकॉर्ड इन्होंने दिए और बाकी यहाँ तो फ्रीक्वेंटली ये बोलते ही रहते हैं। बट मैं यहाँ साल का बोल रहा हूँ, बाईस में इनका था कि हम अट्ठाईस हज़ार दिए हमने, तेईस में इन्होंने कहा कि हमने तीस हज़ार नौकरियाँ दे दी। लेकिन बाईस में तो एग्ज़ाम ही स्क्रैप हो गए, बाईस में तो कोई ज्वाइनिंग दी ही नहीं, एग्ज़ाम स्क्रैप हो गए।
हम्म।
जो इक्कीस वाले थे उनकी ज्वाइनिंग शायद दो एग्ज़ाम थे जिसमें एक जूनियर असिस्टेंट था और एक शायद जेई का एग्ज़ाम था, उसकी ज्वाइनिंग थी। तो फिर ये आंकड़े बढ़ कैसे रहे थे? या फिर वैसा है जो ये कहते हैं कि ढाई लाख लोग बैकडोर से आ रहे हैं, तो वो नंबर ये खुद भी इंक्रीज़ कर रहे होंगे, क्योंकि ऑन रिकॉर्ड जो चीज़ें दिख रही हैं वहाँ तो रिक्रूटमेंट कोई आगे बढ़ ही नहीं रही ना।
एक स्कैम हुआ है JKPSI का, अभी तक उस पर कोई वर्डिक्ट नहीं आया, आगे क्या होगा, जॉब्स मिलेंगी नहीं मिलेगी, क्योंकि पहली बार एग्ज़ाम स्क्रैप हुआ, दूसरी बार एग्ज़ाम लिया गया, उस पर भी सेम चीज़ें निकल कर आई और अब जाकर जो है वो उस पर फुल स्टॉप लग गया है। इन्वेस्टिगेशन हुई नहीं हुई इसके बारे में कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। और बार बार हम ट्विटर पर जाएं, Facebook पर जाएं, यूट्यूब पर जाएं, हर एक यूथ ये कह रहा है कि कब एग्ज़ाम को लेकर जो है आवाज़ उठाई जाएगी।
हाँ, ये आपने सच कहा कि एक एग्ज़ाम हुआ जे के पी एस आई और जेई, पर ये आमतौर पे ऐसा होता है कि एग्ज़ाम के अंदर स्कैम होता है। यहाँ एग्ज़ाम करने से पहले, एग्ज़ाम होने से पहले ही इन्होंने स्कैम करके बैठ गए थे।
हम्म।
अभी टेंडर हुआ नहीं, मतलब कंपनी ने पेपर लिया नहीं था, लेकिन कंपनी को, ऐसी कंपनी को फेवर करने के लिए क्लॉजेस चेंज किए गए थे जो कि जिसका पेशा है ये, जिसका पेपर ट्रांसपेरेंसी से होना मतलब नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। कोई पेपर ऐसा नहीं है जिसमें लीक ना हुआ हो, चीटिंग ना हुई हो, ऐसा कोई पेपर उसका है नहीं। और ऐसा भी नहीं कि कभी वो पनिश ना की गई हो, ब्लैक लिस्ट रही वो कंपनी, उसको फेवर करने के लिए क्लॉजेज चेंज किए गए। तो स्कैम पेपर में होने से पहले ही फाउंडेशन उसका ले कर दिया गया। और जब पेपर हुए तो शुरू में यानी कि तीस तारीख को दो पेपर हुए थे, एक स्टेनो का हुआ था, एक हॉर्टिकल्चर का हुआ था। स्टेनो में भी सिबलिंग का सिलेक्शन था, कंसेक्यूटिव रोल नंबर्स थे, रोल जो कंसेक्यूटिव रोल नंबर थे उनका सबका स्कोर सिमिलर था, सिलेक्शन उन्हीं का था। तो उसमें इन्होंने बता दिया कि ये मतलब वही ना, इनका हर बात का जवाब तो होता है लेकिन जस्टिफाई कर नहीं पाते हैं। आंसर हो जाना, एक आंसर दे देना और जस्टिफाइड आंसर, दोनों में डिफरेंस है। हॉर्टिकल्चर में आया तो उसमें भी वही है, उसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा थे, लेकिन सिलेक्शन उसमें भी कंसेक्यूटिव रोल नंबर्स वालों का था और सिबलिंग भी थे।
सिबलिंग का सिलेक्ट होना कोई बुरी बात नहीं है, मैं आप ही भी कह रहा हूँ कैटेगोरिकली कि भाई ये चीज़ होती है, ऐसा नहीं है। बट हर एग्ज़ाम में होना, रोल नंबर भी सेम आ, मतलब कंसेक्यूटिव आ जाना और उनका स्कोर भी सेम होना सरप्राइजिंग है और कहीं ना कहीं एक सस्पिशन क्रिएट करता है कि आपको इसको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। इन्होंने उसको डिनाई किया। जेई का पेपर आया तो उसमें जिस वेबसाइट से क्वेश्चन पेपर आ रहा है वो वेबसाइट ही लीक हो गई। फर्स्ट शिफ्ट के बाद सबको पता है कि इस वेबसाइट से आ रहे हैं और कौन सा सेक्शन आ रहा है। मानो एक सर्वे का सेक्शन का, रेलवे का सेक्शन था, उनको पता है कि यहाँ से आ रहा है, और एक कंक्रीट का सेक्शन था, उनको पता है कि यहाँ से आ रहा है, उन्होंने वही वेबसाइट पढ़ के चले गए। फर्स्ट शिफ्ट के बाद second shift, third shift, fourth shift, चारों शिफ्ट उनको पता है। JKSSB का टेंडर देखेंगे उसमें तो उन्होंने क्लियर कट लिखा है कि आपको कॉपी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है मान लो आप भी एस्पिरेंट हैं तो आपको पता चल गया कि इस सोर्स से पेपर आ रहा है, मुझे नहीं पता, कॉपी है कहीं से किया हुआ, तो आप एक, आपको एक एज मिलेगा। और हमारे एलजी साहब भी कहते हैं कि दो क्वेश्चनों से भी बड़ा फ़र्क पड़ जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो हमें भी पता है फ़र्क पड़ता है। सोर्स लीक हो जाना, उसको डिनाई किया गया, इग्नोर कर दिया गया। फिर आई पी एस आई की बारी, पी एस आई में आंसर की लीक हो गई। अब इन सब के लिए इन्वेस्टिगेशन की डिमांड जो कर रहे हैं एस्पिरेंट, वो कह रहे हैं इसकी तो इन्वेस्टिगेशन आप करो, बट अगले जो पेपर हैं उनको भी कराओ। JKSSB आज की डेट में पेपर करा रही है, लगातार पेपर करा रही है, इसमें कोई वो नहीं है, डिनाई नहीं कर रहे। मतलब हो सकता है कि लोग ये नहीं मानते हों कि पेपर हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, बट कंटिन्यूसली अगर आप देखें हाँ, जो एग्ज़ाम्स हैं छोटे या बड़े जो भी एग्ज़ाम है, लेकिन वो एग्ज़ाम कंटिन्यूसली करा रही है।
स्मॉल स्केल पे हो।
हाँ, वो उसने एक शेड्यूल नहीं निकाला, वो थोड़े से एग्ज़ाम टेंटेटिव डेट्स निकालती है, फिर उसमें एग्ज़ाम कर लेती है, फिर अगले निकालती है। ठीक है, उसका जो भी जिस तरह से जिस भी प्रोसीजर को फॉलो कर रही है। लेकिन कुछ एग्ज़ाम ऐसे भी हुए जिनका सिलेबस तक इशू नहीं किया हुआ था, 2020 के एग्ज़ाम थे वो। आज भी अगर आप देखेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा, 2020 की एडवर्टीज़मेंट पेंडिंग है, इक्कीस की पेंडिंग है, बाईस, इक्कीस की बाईस की भी पेंडिंग है। अ, शायद इक्कीस का एक एग्ज़ाम है फाइनेंस इंस्पेक्टर का और सब इंस्पेक्टर का, वो भी पेंडिंग है। मतलब इतने पुराने एग्ज़ाम्स जिनको ये बहुत पहले ही ले सकते थे, बट इन्होंने कभी कंडक्ट किए नहीं हैं, जिनके सिलेबस तक इशू नहीं किए हैं, उसके पीछे कहीं ना कहीं इनकी इनकॉम्पिटेंसी ही है ना, उसमें बच्चों का कोई कसूर नहीं है। हाँ, ज़्यादा एक्सपीरियंस जो है वो एक बड़ी रिक्रूटमेंट में जिसमें डेढ़ लाख एक लाख बच्चा पार्टिसिपेट करता है, जैसे V L W I think दो लाख प्लस चला गया कैंडिडेट, उनको तो उम्मीद यही है कि हमारा पेपर कब हो। जेई है तीस हज़ार प्लस उसमें एप्लीकेशन हो गया है, उनको यही उम्मीद है कि हमारा पेपर कब हो। तो अगर उसके लिए एक शेड्यूल बना के दे देते हैं, टेंटेटिव शेड्यूल की इस टाइम पे हम ये पेपर करेंगे, तो बच्चे क्लियर हो जाएंगे, वो अपना प्रिपेयर कर देंगे।
पर एक एक क्वेश्चन मेरा यहाँ पर ये कि एक एक रिक्रूटमेंट ड्राइव जो है बड़े लेवल पर स्टार्ट हुई, उस पर स्कैम होना शुरू हुए, एग्जाम स्क्रैप होना शुरू हुए। जब दूसरी बार JKPSI का एग्ज़ाम लिया गया तो उसमें जब जिस कंपनी को ये टेंडर दिया गया उसका नाम डिस्क्लोज किया गया था और ट्विटर पर उसको ये भी कहा जा रहा था कि वो कंपनी ऑलरेडी ब्लैक लिस्टेड है और उसको एग्ज़ाम देने की जो है परमिशन दी जा रही है। तो उस टाइम पर ये प्रोटेस्ट क्यों नहीं हुआ? बच्चे एग्ज़ाम देने गए और अब जाकर फिर वो रिजल्ट को विदहेल्ड कर दिया गया। अगर उससे पहले ही एक बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट शुरू होता तो आज जो बच्चे जिनका अभी तक रिजल्ट नहीं निकला है और वो वेट कर रहे हैं रिजल्ट का, तो शायद इतनी अभी तक इतना ज़्यादा डिले नहीं होता।
प्रोटेस्ट के कई सारे तरीके रहते हैं। आ, कई बार पिटिशन की फॉर्म में प्रोटेस्ट होता है, कई बार मेमोरेंडम की फॉर्म में होता है, कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रोटेस्ट आप कर सकते हैं। और एट द एंड नहीं कुछ बचता फिर सड़क बचती है, सड़क पे आ जाओ। अगर आप देखेंगे जब अब टेंडर हुआ ही नहीं था, तीस सितंबर को एक टेंडर की बिड ओपनिंग थी इनकी, जो JKSSB ने टेंडर फ्लोट किया था कंपनी को हायर करने के, जो फर्स्ट ने टेंडर का निकाला उस टाइम की बात कर रहा हूँ। तो लोगों ने इस चीज़ को लेके ट्विटर पे बोला, सोशल मीडिया पे, Facebook पे बोला। मैंने खुद आ, मैं मीडिया पोर्टल्स पे इंटरव्यूज़ भी दिए, और वो ऐसे नहीं कि हाँ कोई भी ऐसे अच्छे सभी उन पे ये जो रेप्यूटेड है जिनको सर जो अपना क्लेम भी रहता है कि सरकार तक हमारी बात जाती है, और कुछ ऐसे हैं जो सरकारी खबरें भी लेके आते हैं। हमने ये बोला था वहाँ, ये लोग जो क्लॉज चेंज किया है ये APTECH को सपोर्ट करने के लिए, और टेंडर ये APTECH को ही देंगे। अभी टेंडर हुआ नहीं था, थर्टी को तीस सितंबर को टेंडर जो है वो ओपन नहीं हुआ था अभी, हमने तभी बोल दिया कि ऐसा कर रहे हैं। इन्होंने टेंडर कैंसिल कर दिया, उस उस टेंडर को कैंसिल कर दिया, क्योंकि हमने उसमें इनको टेक्निकल लूप होल बताया कि अगर आप ये दे भी देते हैं, क्योंकि आपने इन बिटवीन जाके क्लॉजेज चेंज किए हैं, स्टार्ट में चेंज नहीं किए हैं, मिडिल में जाके चेंज किए हैं, आप कोर्ट में कोर्ट कोर्ट ऑफ लॉ में आप प्रूव नहीं कर पाओगे आप सही हो। इन्होंने उस टेंडर को कैंसिल कर दिया और दोबारा से टेंडर फ्लोट किया था। प्रोटेस्ट तो वो प्रोटेस्ट ही था। इनको रिटर्न में रिप्रेजेंटेशन दी टेंडर अवार्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से पहले, I guess छः तारीख को नवंबर में इनको रिटर्न में दिया गया कि आप इसको टेंडर मत दीजिए क्योंकि ये कंपनी ठीक नहीं है। और हमने अटैच किए उसके साथ एविडेंसेस कि इसकी जजमेंट इसके खिलाफ जो थी, इसने खुद एक टेंडर को लेने के लिए फॉल्स एफिडेविट्स दिए हैं कि हम ब्लैक लिस्टेड नहीं हैं, और उसमें इसको पेनल्टी पड़ी है। तो यहाँ इसने कोशिश नहीं करी कि हम फॉल्स एफिडेविट देके टेंडर ले लें, वहाँ इसको दस लाख रुपए दिल्ली हाई कोर्ट में इसको कॉस्ट इम्पोज किया। तो ऑब्वियसली एक बार कॉस्ट इम्पोज होगी तो दोबारा इसने गलत एफिडेविट नहीं दिया, इसने कहा क्लॉज ही चेंज कर दो। APTECH ने ही कहा था JKSSB को, और APTECH ने JKSSB ने वो क्लॉज चेंज भी कर दी थी।
तब अभी टेंडर इशू नहीं होने पर भी हमने इनको रिटर्न में ऑफिस जाके, हमारे पास वो रिप्रेजेंटेशन है, उसका रिसीविंग है, सब कुछ है, हमने कोर्ट में भी वही दिखाई थी जब हम कोर्ट गए थे, क्योंकि कोर्ट ने भी हमें यही कहना था कि आप अथॉरिटीज़ के पास जाओ, तो हम पहले वो स्टेप अपना करके के बताया भी कि मत दो टेंडर इनको, क्यों नहीं दो, वो रीज़न दिए, लीगली ये कैसे यहाँ सेव सेव हैं, इनको JKSSB के ऊपर कोई लिटिगेशन नहीं आएगी, ये भी हमने किया। लेकिन JKSSB उस मूड में थी ही नहीं, तो हम कोर्ट चले गए थे। प्रोटेस्ट हमारा शुरू से ही चल रहा था इस चीज़ को लेके। जब हमारा मेरिटेक के बारे में हमें पता चला, उसके बाद हम अलर्ट थे कि ये किसको हायर कर रहे हैं, किसको नहीं हायर कर रहे हैं, किस तरह की कंपनियां लेके आ रहे हैं, हम अलर्ट थे। प्रोटेस्ट करने का मतलब, जैसे आपने कहा कि हम सड़कों पे, तो जब वो चीज़ हुई कोर्ट में, जब हम चले गए हैं नवंबर में, हम कोर्ट में चले गए, हेयरिंग हो गया है, तो कोर्ट ने तो हमारे फेवर में, एस्पिरेंट्स के फेवर में एक ऑर्डर पास किया कि इंक्वायरी करो, टेंडर यहीं पे इसको जो है टेंडर को कैंसिल कर दिया और एक जुडिशियल इंक्वायरी ऑर्डर कर दी थी। आठ तारीख को जो जजमेंट आया था, आठ दिसंबर 2022 को, बट उसको इन्होंने माना ही नहीं, उसको चैलेंज कर दिया था। उसको उन्होंने कहा कि इस पर ऐसा कुछ नहीं है, चैलेंज कर दिया। उन्होंने कहा हमें सुना नहीं गया है, लेकिन बाद में खुद ही उस कंपनी को बाहर किया है, कोर्ट ने नहीं कहा है अब इनको, खुद ही कंपनी को बाहर किया है। एक इंक्वायरी भी ऑर्डर करी है, वो खुद नहीं करी है, क्योंकि वो यूनियन मिनिस्ट्री जब प्रोटेस्ट हुए थे उन्होंने इनको कहा था कि आप एक एसआईटी कॉन्स्टिट्यूट करो और इस मैटर को इन्वेस्टिगेट करो। बट वो जो कमेटी है उसको मैंडेट था कि आप टेंडर वाला जो पोर्शन है, टेंडर सही से दिया है या नहीं दिया है, इसको इन्वेस्टिगेट करो।
एक जैसे आपने कहा कि जब एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स आउट हुए तो उस समय बहुत ऐसे रोल नंबर्स थे जो कॉन्जिक्यूटिव मैनर में थे और सिबलिंग्स के रिलेटेड थे, और अभी कुछ एग्ज़ाम्स जो स्क्रैप हो गए हैं और होंगे आगे डेट्स आएंगी, टेंटेटिव डेट शीट्स आएंगी, तो क्या जो बच्चे उस टाइम पर जिनके नाम रिवील हुए थे या रोल नंबर्स रिलीव हुए, हुए थे, तो उस समय क्या उन पर उनका नाम डिस्क्लोज हुआ था? क्योंकि वो एक्सपीरियंस आगे भी एग्ज़ाम दे सकते हैं और सेम प्रोसीजर आगे भी फॉलो हो सकता है। वो बच्चे जिन्होंने उस टाइम पर एग्ज़ाम्स की आंसर की खरीदी या कुछ भी एक्शन ऐसा लिया, वो आगे एज अ एस्पिरेंट ना जाए, क्या उसके लिए कोई JKSSB ने कोई एक्शन लिया या कोर्ट ने कोई एक्शन लिया?
कोर्ट ने तो क्योंकि अभी तक उसके चार्जेस जो फ्रेम हुए, जो फर्स्ट चार्जशीट थी उसमें सिर्फ टाउट्स जो थे उन्हीं को लाया था उन्होंने, एजेंट्स थे उन्हीं को लाया था, उन्होंने एस्पिरेंट्स को वहाँ चार्जशीट में नहीं नाम डाले थे सीबीआई ने। और मैंने एक आरटीआई डाली थी, मैंने इनको पूछा कि आप बताइए कोई कम्युनिकेशन आपका हुआ है क्या सीबीआई के उसमें, आपके और सीबीआई के बीच में, जहां आपने उनसे नाम सीख किए हों कि कौन कौन से लोगों ने पेपर खरीदा था, क्योंकि नाम तो बहुत ज़्यादा थे, सीबीआई ने बहुत सारे लोगों को बुलाया भी है।
उसका जवाब नहीं दिया था कि अंडर इन्वेस्टिगेशन है। तो इन्होंने, जबकि वैसा कोई प्रोसीजर नहीं है अंडर इन्वेस्टिगेशन, अगर किसी को कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन जिससे जो एक्यूज्ड है वो बच जाए, वैसी इन्फॉर्मेशन रिवील नहीं करते, बट बहाना लेना है तो इन्फॉर्मेशन नहीं दी, क्योंकि हुआ ही नहीं था कम्युनिकेशन, किसी को भी डिबार नहीं किया, जो भी नाम रिवील हुए थे, जो भी इन्होंने किसी को नहीं ना डिबार किया उनको, ना इवन की जो एम्प्लॉयज़ थे JKSSB के, जैसे उस टाइम पे कंट्रोलर था, चेयरमैन थे, किसी के ऊपर कोई कोई एक्शन तो हुआ ही नहीं। ट्रांसफ़र एक पनिशमेंट दे दिया कि एक ट्रांसफ़र है, ट्रांसफ़र भी किस में, JKSSB उठा के डीसी बना दिया था किसी को, तो वो अगर ऐसा, हाँ ऐसा पनिशमेंट तो हर कोई चाहेगा <laughs> है ना।
That is not really a punishment.
तो ऐसी ट्रांसफ़र, ऐसी पनिशमेंट इन्होंने ऑफिसर्स को दी थी, तो बच्चों को कैसे देते। और जो जो इनके ऑफिशियल्स थे उन्होंने जब नाम लिए, जिन बड़ी बड़ी मछलियों के नाम लिए थे, अब मुझे याद है एक न्यूज़पेपर था, जम्मू कश्मीर का ही लोकल न्यूज़पेपर था, उसने सीबीआई के किसी सोर्स को कोट करके एक न्यूज़ दिया था, प्रिंट किया था, बड़ा अच्छा डिटेल में उसने लिखा था कि एक्स चीफ सेक्रेटरी जो है बी आर सुब्रमण्यन के कहने पे खालिद जहांगीर ने कहा कि मैं उसके कहने पे मैंने टेंडर मेरिट्रैक को दिया। जब वो खुद इतने बड़े ऑफिशियल का नाम ले रहे हैं तो फिर कहाँ उन पे किसी पे एक्शन होगा। वो है ना, मैं मरने लगा तो सबको एक बड़ा उस टाइम पे बयान एक बड़ा वायरल हुआ था, मैं फंसा तो मैं सबको फंसा दूंगा, शायद वो करनैल सिंह उनका, उनकी वाइफ ने प्रोनाउंस किया था, लेकिन बयान वो उनका था। तो वही चीज़ फॉलो की है उन्होंने पूरे उसमें, किसी को कोई डिबारमेंट नहीं है। हाँ, मेरिट ट्रैक को डिबार किया है, वो भी हमने, मैंने एक, हमने कोर्ट में ये चीज़ बोली है कि इनको पता था, कोर्ट में हमारे पास, मैं अभी भी आपको नोटिस कर रहा हूँ, हमने पिटिशन में लगाया था, इनको पता है। फरवरी मार्च, मार्च में इनको, अप्रैल में इनको पता चलता है कि मेरिट ट्रैक खुद कहती है कि मैं ब्लैक लिस्टेड हूँ, लेकिन दिसंबर में जाके मेरिट ट्रैक कह देती है कि मैं ब्लैक लिस्टेड नहीं हूँ। मैं ब्लैक, उसने कहा मैं ब्लैक लिस्टेड थी, और दिसंबर में आके वो कह देती है मैं ब्लैक लिस्टेड नहीं थी, फॉल्स एफिडेविट दे देती है अब। लेकिन JKSSB को पता भी है, उसके बावजूद भी वो कोई एक्शन नहीं लेती है। तो वो गलत एफिडेविट देने पे उसके ऊपर एक तो कॉस्ट इम्पोज होता था, ऊपर से वो ब्लैक लिस्ट भी होती। एक तो उस एंगल से वो ब्लैक लिस्ट करना था उसको, दूसरा क्योंकि वो पेपर कराने में फेल हुई है, जो उसको ट्रांसपेरेंसी से कराना था, तो वहाँ से भी फेल होती। हमने कोर्ट में ये चीज़ कही कि इनको पता था, डेलिबरेटली इन्होंने ये चीज़ें की हैं, इनको पनिशमेंट तो मिलनी चाहिए। तो JKSSB ने क्या किया, जैसी कोर्ट की हियरिंग हुई अगले दिन डिपार्टमेंट का नोटिस निकाल दिया मेरिट ट्रैक।
अभी मैं आपसे यही पूछने वाला था कि मतलब ऐसी कंपनी को टेन्योर देना ये मॉरली एंड लीगली राइट नहीं था। तो आपको लगता है कि पूरा एक मतलब हायरार्किकल जो ऑफिसर्स वगैरह ये बैठे हुए थे JKSSB के, एक इनका हाथ भी हो सकता है इसमें?
JKSSB के ऑफिशियल्स का हाथ क्यों नहीं है? सिग्नेचर करने वाले हाथ ही नहीं के हैं? बिल्कुल, एक ऑफिशियल बैठा है, वो अपनी ट्रांसफ़र कहीं इधर उधर कहीं ना हो जाए, सेफ जगह ट्रांसफ़र, एक अच्छी अपनी मनपसंद जगह पे ट्रांसफ़र लेने के लिए अगर बच्चों के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ करता है, दैट इज़ आल्सो करप्शन। हमने एक अभी रिसेंटली अगर आप देखेंगे, एक इंश्योरेंस सेक्टर में जम्मू कश्मीर में ही एक स्कैम हुआ था जो बड़ा हाईलाइट हुआ। उसमें एक कंपनी को फेवर करने के लिए किसी बड़े अफसर के बेटे को उसमें हायर किया गया था। अब ऐसे ही प्रोसीजर यहाँ पे भी है, इस केस में भी है। क्या बेनिफिट लिया गया है जब तक एक एजेंसी उसको इन्वेस्टिगेट नहीं करती है? क्योंकि जब हम सिंगल बेंच में थे, JKSSB ने अपना एक रिकॉर्ड जो सबमिट किया था वहाँ पे, तो उस रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग चीफ सेक्रेटरी, जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी हैं, उनकी चेयरमैनशिप में एक मीटिंग होती है जहां ये डिसाइड किया जाता है कि पेपर सीबीटी मोड में होगा। क्यों? क्योंकि ये सिक्योर है और इसमें ह्यूमंस की इन्वॉल्वमेंट कम है, जो कि एक लेमैन कह सकता है। एक चीफ सेक्रेटरी की पोस्ट पे बैठा हुआ बंदा जो मतलब हमारा एक आईटी रिफॉर्म हो रहा है, हमारा सारा का सारा जे एंड के में हर एक डिपार्टमेंट को ऑनलाइन किया गया, वो ये अभी ये कह रहा है बिना किसी की अगर एडवाइस लिए हुए, तो उसमें सामने दिखता है कि कोई पर्सनल इंटरेस्ट है। अगर ये इतना सिक्योर है तो फिर यूपीएससी या जो हमारे पीएससीज हैं उसमें क्यों नहीं इसको अडॉप्ट किया जा रहा है? ये इतना सिक्योर है तो हमारा जो JEE mains, NEET paper leak हुए पिछले दिनों कैसे हो गए? और ह्यूमंस का इन्वॉल्वमेंट अगर कम है इसमें, फिर तो हमारे स्कूल एजुकेशन भी आई गेस चेंज करके इसी पैटर्न पे ले आना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे भी ऑलरेडी क्राइसिस चल रहे हैं ह्यूमन रिसोर्स के।
बट क्या ये एक रीज़न भी है कि साइबर सिक्योरिटी ग्लिच है, दैट्स वाई आंसर की लीक हो जाती है, या वेबसाइट पे जो आंसर्स आ रही है, आंसर की आ रही है, वो कॉपीड आंसर कीज आ रही हैं?
जो आप पीएसआई की बात कर रहे हैं यहाँ पे आंसर की लीक, वहाँ ग्लिच है या नहीं ये तो जो भी एक्सपर्ट करेगा, इसकी इन्वेस्टिगेशन करेगा, वही है। ग्लिच तो आई गेस इन्होंने भी ये वर्ड जब रात को उन्होंने पंद्रह तारीख को, चौदह तारीख को उन्होंने रात को जब जे के एस एस में पेपर पोस्टपोन किया था तो ये बोला था कि ये ग्लिच है, इसकी वजह से हम कर रहे हैं। बट मुझे एक बात समझ नहीं आती, रात को दस बजे इनका कौन सा एम्प्लॉय चेक कर रहा था कि ग्लिच है या नहीं है, क्योंकि अगले दिन तो पेपर था। क्योंकि हम कह रहे थे कि ये सिक्योर नहीं है, इनका पेपर लीक होता है, सॉफ्टवेयर सिक्योर नहीं है। हमारी इस बात को कहने के पीछे एक रिसर्च था। अगर आप देखेंगे लेह में पीडी नित्या जो हैं एसपी, उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उन्होंने स्पेशली बोला कि इनका सॉफ्टवेयर क्लोन था।
अंबाला में कहेंगे तो बोल रहे हैं ये रिमोट मोड पे लेके ये सिस्टम में पेपर करा रहे थे अंबाला वाले, पानीपत वाले ने तो वहाँ किसी होटल में बैठ के अमृतसर में वो पेपर करा रहे थे, अमृतसर के किसी सेंटर में, अंबाला में, पानीपत में बैठे हुए थे, पेपर करा रहे थे। बिहार में भी यही हुआ। वाराणसी में उन्होंने बताया कि हम लोग, अच्छा ये मैं जो सारे आपको इवेंट्स बता रहा हूँ अलग अलग, पानीपत, वाराणसी, अंबाला, इसमें ये सारे के सारे पंद्रह जनवरी के बाद, पंद्रह फरवरी से पहले हुए।
ये एक कंपनी के क्या बता रहे हैं
विद इन अ
हाँ,
एपटेक।
मंथ का है।
ये एपटेक ही करा रही थी। इस टाइम पे एक पेपर चल रहा था केवीएस का, केवीएस का रिक्रूटमेंट ड्राइव था, तो उस
और उसको लेकर भी आई गेस बाकी स्टेट्स में भी प्रोटेस्ट होना शुरू हो गए थे, स्टूडेंट्स सड़कों पर आ गए थे।
उसका केस वो बिल्कुल प्रोटेस्ट हो रहे हैं, दो केसेस है उसमें एग्ज़ाम में चीटिंग के एलिगेशंस के साथ, एक दिल्ली हाई कोर्ट में केस है, सुप्रीम कोर्ट में केस है, दोनों जगह डिनाई कैसे करेंगे।
हम्म, एग्जैक्टली।
तो मैं जो ये बता रहा हूँ, वाराणसी में एपटेक का सिटी हेड मनीष रस्तोगी, जब उनको पकड़ा गया तो सर्वर ऑपरेटर जो है तो वो कह रहा है हमारा, इसने हमें कहा था और हम ये पेपर करा रहे हैं, कुछ लोगों को सीट्स नंबर बताया उसने, इन इन कैंडिडेट्स को हम करा रहे हैं। करा कैसे रहे हैं? अगेन वही रिमोट मोड से जो सिस्टम मिररिंग ऐप यूज़ करके वो करा रहे थे। जब उन कैंडिडेट्स को पूछा गया कि पेपर कैसे हो, कह रहा है हमें बस बैठने के लिए बोला है, पेपर अपने आप हो रहा है। और ये होता है सीबीटी में ऐसे ही कराते हैं, चाहे वो नीट की बात करें, जेईई मेंस की बात करें, सब जगह ऐसे ही होता है, उसमें सिस्टम मिररिंग करके। वैसे कुछ ही केसेस में ऑलरेडी पेपर जो है वो डाउनलोड कर लेते हैं, जैसे एपटेक के ही एम्प्लॉयज़, एक्स एम्प्लॉयज़ और प्रेजेंट मध्य प्रदेश में 2023 में, अभी की बात कर रहा हूँ जब हमारा यहाँ पे अभी पेपर हुए नहीं थे, तो एपटेक के ही एम्प्लॉयज़ ने पेपर सर्वर से पहले डाउनलोड कर लिया, क्योंकि कोडिंग है और उनको तो पता है ना कि कैसे करने हैं डाउनलोड। पेपर डाउनलोड करके बेचे थे। नर्स का पेपर था, आप गूगल कर सकते हैं, नहीं तो आपको वेबसाइट पे डॉक्यूमेंट कहीं पे मिल जाए, गूगल करिए आप, आ, उसमें Madhya Pradesh staff nurse paper leak, तो आपको दिख जाएगा। उसमें एपटेक नहीं थी, एपटेक की एक सब्सिडरी है एम ई एल, तो एम ई एल और एपटेक बेसिकली कंपनी एक ही है, क्योंकि ये ब्लैकलिस्ट रही कई जगह, तो नाम
पेरेंट
एक नाम चेंज करके
नाम बदनाम तो बोला मैंने चेहरा बदल लिया <laughs> तो वैसा कुछ है।
कंपनी को आगे सब्सिडाइज कर लिया। <laughs>
वो वहाँ से वो पेपर लीक इन्वेस्टिगेशन हुआ, एफ आई आर लगने में इन्वेस्टिगेशन हुआ, तो इसके एम्प्लॉय पेपर वो कंट्रेक्चुअल पोस्ट के लिए था, परमानेंट के लिए नहीं था, कंट्रेक्चुअल पोस्ट के लिए था, लेकिन पेपर वो भी लीक। तो एक प्रोसीजर वो है कि पहले ही पेपर डाउनलोड कर लो और वो भेज दो। जो पेपर डाउनलोड होता है वही आंसर की लीक जिसको हम बोल रहे हैं, एक लिंक है, वहाँ से अगर आप उस लिंक पे क्लिक करते हो जिस भी कैंडिडेट का, क्योंकि रैंडमाइजेशन हुआ होता है तो क्वेश्चन का रैंडमाइजेशन है, हो सकता है मेरा जो पाँचवां क्वेश्चन है आपका वो पच्चीसवां हो या हंड्रेड क्वेश्चन हो, तो आपकी आईडी से आप ही का पेपर मिलेगा। तो आप क्या करो, एक लिंक है, वही आंसर की वाला लिंक है, आप उसमें अपने आईडी रोल नंबर डालो, डेट ऑफ बर्थ डालो, आपका जो पेपर है वो आपको मिल जाएगा।
वो विदाउट आंसर, मतलब जो करेक्ट आंसर है वो उसमें मार्क्ड हैं, आपका रिस्पॉन्स क्योंकि आपने दिया नहीं है। वो पीडीएफ आएगी, तीस बत्तीस पेज रहते हैं सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन में, वो आप देखो कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर आपको मिल जाए। जिसको आंसर की लीक कहा कहते हैं सीबीटी में, बेसिकली वो पेपर लीक। ठीक वैसे ही अगर टेक्निकल ग्लिच यहाँ पे हुए हैं, जो बाद में एलजी साहब भी कह रहे थे कि इनका सिस्टम सिक्योर नहीं था, जिसने भी किया, चाहे वो APTECH के अधिकारियों ने किया या फिर जो प्राइवेट सेंटर ओनर्स हैं जिनका एक लंबा हिस्ट्री है यही काम करने के लिए, उन्होंने किया है, या फिर किसी थर्ड पार्टी ने बाहर से आके पेपर को इनसिक्योर किया है। जांच तो उसकी बनती है ना, जांच तो होनी चाहिए। जांच को लेके क्यों इतनी कोताही क्यों, और इस सवाल पे कि आंसर की लीक हुआ इसको लेके बचते क्यों इतना, इसका इस सवाल पे, इस सवाल को करते क्यों नहीं है सरकार से? सिर्फ ये कह देना कि हमारा हम ट्रायल कर रहे थे, ये कोई ऑफर तो है नहीं ना। जैसे कंपनियों जो ई कॉमर्स कंपनियां वो ऑफर देती हैं तो ठीक है आज रात को ट्रायल बेसिस पे करना है, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम
बिल्कुल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के साथ इस तरीके से
ट्रायल तो फिर वो भी इंटरनली होना चाहिए,
ट्रायल तो फिर कंपनी के एम्प्लॉयज़, क्योंकि उनके पास डेटा वर्क भी है, उनके पास रोल नंबर भी है, तो आप ट्रायल तो खुद ही कर सकते हैं।
सारा इन्फॉर्मेशन उनके पास हो। अभी हम वापस मैं JKSSB आना चाहूँगा। अभी आपने ब- अ, बताया कि जो उनके जो भी एम्प्लॉयज़ थे जो उस टाइम पे JKSSB के मतलब अच्छी पोस्ट पे बैठे हुए थे, उनको ट्रांसफ़र करके किसी अच्छे डिपार्टमेंट में डीसी या कुछ एक अच्छी पोस्ट दे दी गई। तो होना क्या चाहिए था कि अ, उनको सस्पेंड कर देना चाहिए था। मतलब एक हिसाब से वही होता है कि मतलब जब तक चल रहा है प्रोसेस पूरा का पूरा, एक उनके पूरे डिपार्टमेंट पे एक मतलब आवाज़ उठी थी कि हाँ इन्होंने स्कैम करा है या फिर मिले हुए हैं, तो सस्पेंड नहीं कर देना चाहिए था उनको एक हिसाब से।
बिल्कुल टेक्निकली यही होना चाहिए। जिन जिन बच्चों के करियर के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया, गवर्नमेंट की रेपुटेशन के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया, उनको पनिशमेंट मिलना चाहिए था। अगर वो इन्वॉल्व नहीं भी हैं तो भी अपनी ड्यूटी को डिलीवर करने में वो फेल हुए।
हम्म।
एक चेयरमैन का, JKSSB के चेयरमैन का काम क्या है? बैठ के चाय पीना तो है नहीं, ऑफिस में उस ऑफिस के जो एक वो है सेटअप है उसमें एंजॉय करना तो है नहीं। काम उसका यही है कि ट्रांसपेरेंसी से इक्वल अपॉर्चुनिटी जो एस्पिरेंट्स हैं उनको मिले और वो पेपर हो, वो आप करा नहीं पाए। कंपनी जो जो बाय डिफ़ॉल्ट बाहर हो रही है, किसी दूसरे के कहने पे आप उसको लेके आए हो, डेफिनेटली कोई कोई तो बेनिफिट लिया होगा ना इन्होंने। अगर वहाँ JKSSB के एज अ चेयरमैन बने रहे, वो पोस्टर बॉय बन गए थे हमारे जे एंड के गवर्नमेंट के कि JKSSB JKSSB और ये खालिद जहांगीर खालिद जहांगीर है, तो अगर उन्होंने किया है कुछ यहाँ पे आके उनको एक शील्ड मिला है, वो भी एक तरह का उन्होंने उनसे बेनिफिट ही तो लिया है, अनड्यू बेनिफिट उन्होंने लिया है, तो उनके ऊपर एक्शन होना चाहिए था। बट एक्शन लेने वाली कौन है? वही गवर्नमेंट। इंडिपेंडेंट बॉडियाँ तो काम नहीं करेंगी ना, इंडिपेंडेंट बची कहाँ है?
पर जब आप एक बहुत बड़ी स्कैम के अगेंस्ट क्वेश्चंस उठाते हो तो कुछ क्वेश्चंस आप पर भी उठते हैं, और वैसा ही कुछ आप पे भी बहुत से क्वेश्चंस आए थे। उसमें से एक क्वेश्चन मैं ये पूछना चाहूँगी कि ये कहा गया था कि आप एक पॉलिटिकल मोटिव के चलते ये प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हो।
पॉलिटिकल मोटिव मतलब इसको अगर कोई बोले, जो भी बोलते हैं, जैसे मानो कई बार सरकार भी बोलती है, एलजी साहब खुद ही बोलते हैं, तो लोगों का क्या पॉलिटिकल मोटिव माने क्या
कि आपको पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी है, इसीलिए आप यूथ के यूथ में एक फ़ैन बेस बना रहे हैं अपना, उनकी जो वो चाहते हैं आप वो बोल रहे हैं, तो इसीलिए आप अपना पॉलिटिकल मोटिव ठीक करने के लिए जो है वो आप इस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
हाँ, मैं
आपको पर्सनली कुछ इन यूथ से कुछ नहीं है।
हम्म, अगर एक स्कैम में स्कैम सामने आया, उसके लिए मैं अकेला तो नहीं बोला था, लोगों को लगता है कि मैं अकेला बोला, बहुत सारे बहुत टीम एक काम कर रही है जो लगातार इस चीज़ में लगी हुई है। लेकिन अगर मैं बोला उसके बाद वो स्कैम सामने आया, पेपर स्क्रैप हुए, कुछ लोगों को सज़ा भी हुई, सीजर भी हुआ, साठ पैंसठ लाख रुपए पकड़े भी गए, कुछ एस्पिरेंट्स जिनकी यूनिफॉर्म्स लगभग रेडी थी, कबर्ड में पड़ी थी, लेकिन वो पहन नहीं पाए, ईमानदार तो नहीं पहन पाए, लेकिन जो बेईमान भी, जो बेईमानियाँ करके भी आए थे वो नहीं पहन पाए, उनको तो लगेगा कि ये पॉलिटिकल एजेंडा है। बट अगर मैंने वो कहा और फिर वो साबित करके भी दिखाया, कहने पर से तो हो गया ना, स्क्रैप हो जाने के बाद आप कहीं भी जा सकते थे, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में जा सकते थे, कोई फ़र्क नहीं है, सबको पता था, हाईलाइट तो हो ही गए थे। आज नहीं, आज इतना अपोजिशन है, जो लोग कुछ हैं जो कह रहे हैं आप कि नहीं आपको मतलब आप गलत ही कर रहे हो, तब भी हम यही लड़ रहे हैं, खड़े हैं। पॉलिटिकल, हाँ, जिनको लगता है पॉलिटिकल मोटिवेटेड है, एलजी साहब जैसे कहते हैं पॉलिटिकल मोटिवेटेड है, तुम खुद पॉलिटिक्स कर रहे हो, तुम खुद पॉलिटिकल पार्टी से उठ के यहाँ एलजी बन गए हो, तो क्या होगा? हम लोग तो वोटर लिस्ट में मेरा नाम है, एज मेरी है, तो क्यों नहीं मैं अगर पॉलिटिकल, अगर मैं वोट इलेक्शंस की बात तो मैं क्यों नहीं कर सकता? हमें नहीं करनी है तो किसको करनी है? हम भी सिटीजन है ना यहाँ पे, हमें नहीं करनी है तो किसको करनी है? हम पॉलिटिकल लीडर्स को चैलेंज कर रहे हैं, अगर हम नहीं चैलेंज करेंगे तो किसको करेंगे? अलायंसेस बनाते हैं, जैसे मानो आज जिस पार्टी से एलजी साहब रखते थे संबंध, पहले इनका जो संबंध था, पार्टी एक कश्मीर की बड़ी प्रोमिनेंट पार्टी से अलायंस करती है, गवर्नमेंट बनाती है, क्योंकि तुम्हें पॉलिटिकल सेटअप में आना है, तुम्हें बेनिफिट लेना है, तुम अलायंसेस करते हो, तुम उनसे सपोर्ट लेते हो, तो वो सही है। हमें क्योंकि यूथ का वेलफेयर है, हम सभी पार्टियों को इकट्ठा करके कहते हैं कि आप हमारे लिए बोलो, चाहे वो बीजेपी है, पीडीपी, एनसी, कांग्रेस, सारी। तो आपको लगता है कि हम पॉलिटिकल जो एक कुछ उसमें अरीना में हलचल पैदा कर रहे हैं तो हम पॉलिटिक्स कर रहे हैं। दिक्कत है ना, क्योंकि आपका एक छत्र राज है। आप जो कहते हो, आप कह देते हो कि जम्मू कश्मीर के लोग इलेक्शन नहीं चाहते हैं, तो आप दिल्ली में जाके बोल देते हो जम्मू कश्मीर में लोग खुश हैं। आप दिल्ली में जाके तो जम्मू कश्मीर में सब चंगा है,
मैं वही कहने वाला था कि किस सर्वे के बेसिस पे उन्होंने ऐसा बोल दिया।
मतलब ऐसी चीज़ें होती है ना कि बोला था, आपको भी पता है, बोला था ना उन्होंने, तो मतलब आप दिल्ली में जाके बोलते हैं जम्मू कश्मीर में सब चंगा है जी, आपको चैलेंज करने के लिए कोई खड़ा होता है तो आपको दिक्कत होती है कि ये पॉलिटिक्स है, राजनीति है। क्यों नहीं करेंगे राजनीति? अगर ये राजनीति है कि अपने हक के लिए लड़ना राजनीति है तो करेंगे ना। अगर आप गलत कुछ कर रहे हो उसको सवाल खड़ा करना राजनीति है तो करेंगे ना। फिर तो ये कम है, फिर तो और होगी, अभी तो अभी तो कुछ भी नहीं है, फिर इससे बड़े लेवल पे होगी। लेकिन अगर कोई ये कहे कि हाँ स्कैम के खिलाफ आप बोले क्योंकि आपको पॉलिटिकल पार्टियों में जाना था, वो तो कब के चले गए होते हैं, क्योंकि हमारे पास हमने हमने अपने पीक देखे हैं, एक नहीं दो दो बार देख लिए, कब के चले गए होते। लेकिन हमें वो चाहिए ही नहीं। हमें चाहिए कि आप, क्योंकि हमारा जो नुकसान है ना वो उसका पॉलिटिक्स में जाके कोई भरपाई नहीं है। इन्होंने हमारा बहुत नुकसान किया है, आज से नहीं किया है। आप देखेंगे अगर ये बैकडोर एंट्री या ढाई लाख हैं, नहीं मानते हम ढाई लाख नहीं है, एक लाख भी मानते हैं, और एक लाख जो है पिछले पंद्रह एक सालों, पंद्रह बीस सालों में वो नुकसान हमारा है, क्योंकि ये वो बंदा बोल रहा है जो खुद ब्यूरोक्रेसी में है, खुद एम्प्लॉयड है, और बता किसको रहा है जो अनएम्प्लॉयड है, या फिर जो अब जिसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो एज था उससे वो बाहर हो गया है, उसको बताया जा रहा है।
हम बाहर हो गए।
नुकसान उन्होंने हमारा किया है। अब तो नहीं छोड़ना है। अब बड़े सारे कह रहे हैं, मैं कल ही देख रहा था कहीं किसी ने पोस्टर डाला था कि लड़ाई इन दोनों की है, एक तरफ से एलजी साहब को लगाया था, एक तरफ से मेरा फोटो, पिस हम रहे हैं। हो सकता है, मैं नहीं कह रहा हम नहीं पिस रहे हैं, बिल्कुल हम ही पिस रहे हैं, लेकिन फायर एंड इमरजेंसी स्कैम उन्हीं के रहते हुआ है। बीस में वही थे, उन्हीं के टाइम पे पेपर हुआ और अगले ही दिन ज्वाइनिंग हुई है। जिस मुंह से ये बोलते हैं कि हाँ हमने बैकडोर एंट्रियाँ नहीं होने दी हैं, किसी जर्नलिस्ट को हल्का सा भी फ्रीडम देना उस टाइम पे एक सवाल पूछने के लिए, एक ही सवाल पूछेंगे वो फायर एंड इमरजेंसी किसके टाइम पर रिक्रूटमेंट कंप्लीट हुआ, जो रिटन एग्जामिनेशन हुआ, यही थे। अगर बैकडोर नहीं है तो फिर कैसे उस टाइम पे रिक्रूट हुए बंदे आज पेपर बेच रहे हैं, पेपर बेचते हुए पकड़े गए हैं, क्योंकि वो उस नेटवर्क का पार्ट बन गए थे, शिकारा में बैठ के पेपर।
एक लास्ट क्वेश्चन मेरा आपसे ये रहेगा, थ्रू आउट द जब प्रोटेस्ट रहे आप उन एस्पिरेंट्स के साथ रहे, बहुत सी वीडियोस हमने भी देखी जहाँ पे जो एस्पिरेंट्स थे वो ऑलमोस्ट डिप्रेशन में थे क्योंकि उनकी एज जो क्राइटेरिया था वो ख़त्म होने वाला था, एलिजिबिलिटी ख़त्म हो रही है। तो कुछ ऐसा फेज़ जो आपने खुद देखा हो इन जो भी प्रोटेस्ट वहाँ पर कर रहे थे?
मोस्ट ऑफ द जो एस्पिरेंट्स हैं जो सब इंस्पेक्टर के रिक्रूटमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उनका वो एज लास्ट फेज था, क्योंकि वो 18 में जब हुआ था उसमें वो बाहर थे बहुत सारे लोग, पोस्ट भी कम थी। इस टाइम पे उनका एक ये लास्ट अटेम्प्ट था बचा हुआ। फाइनेंस वालों का क्योंकि एज ज़्यादा जाती है उसमें, तो इसमें एज 28 तक ही लेते हैं, एज रिलैक्सेशन भी कईयों को मिली थी, बट वो बार बार तो नहीं है। तो इन्होंने क्या किया, इनका बहुत सारों का क्या था कि कुछ तो इतने डेडिकेशन के साथ लगे हुए थे कि हाँ भाई एग्ज़ाम में स्कोर भी बहुत अच्छा था, बट जब देखा कि पेपर लीक हुआ है, आप देखेंगे ना, मतलब टॉपर का स्कोर 140 था, एक सौ जो सेकंड रैंक है वो खुद कह रहा है कि मेरी माँ गई थी जिसने पेपर बेचा था उसके घर पे, क्योंकि मैंने देखा पहले भी पेपर लीक हो रहे थे, मेरी माँ गई उसके घर पे तो फिर हमने पेपर लिया। जो टॉपर था उसका भी यही हाल था। उसके अलावा जो टॉप में हंड्रेड में लोग आ रहे थे सभी को सीबीआई ने बुलाया और सभी को पता था, सभी ने बताया कि कैसे कैसे हमने पेपर खरीदा है। उन लोगों के लिए एक धक्का था ये। एज रिलैक्सेशन मिलना ना मिलना एक अलग, जो उनकी एज में क्राइटेरिया में जब वो फॉल कर रहे थे तब वो क्वालिफाई भी कर सकते थे, लेकिन स्कैम हो गया।
बिल्कुल।
कहीं ना कहीं जो उनको उस टाइम पे धक्का लगा है उससे में भी है, वो बिल्कुल है कि हमारा जो हक बनता था हमें नहीं दिया गया। आज वो कोसते हुए हैं सरकार को और लड़ते भी हैं। अभी जो कहते हैं कि एज एट प्रेजेंट जो अप्लाई हो चुके हैं उन फॉर्म्स के ऊपर, उनका एज के ऊपर कोई लेना देना नहीं, क्योंकि एप्लीकेशन हो चुका है, उसमें ओवर एज होने का कोई वो नहीं है। जितनी भी रिक्रूटमेंट है, जिनके भी फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं, उनमें एज का कोई लेना देना है ही नहीं। वो तो age criteria cut off date जो एडवर्टीजमेंट में होती है वही होती है, उसका एडवर्टीजमेंट कंप्लीट हो चुका है। अब उसका एक स्टेज बचता है एग्जामिनेशन, देन रिजल्ट और देन अपॉइंटमेंट, डीवी के बाद अपॉइंटमेंट। तो वो एक फेज़ में पहुंच चुकी है, अब उसमें एज का कोई लेना, कोई एज क्राइटेरिया कोई इम्पैक्ट नहीं है बिल्कुल भी। हाँ, लेकिन उसकी लाइफ का, क्योंकि जैसे अब मानो पिछले साल जो ज्वाइनिंग जो कर लेते सब इंस्पेक्टर्स, तो सर्विस का दो साल का फ़र्क नहीं आता, अब दो साल का फ़र्क आ जाएगा, तो ये उसको एक फाइनेंशियल लॉस उसको पड़ेगा, प्रमोशन में लॉस पड़ेगा, ये लॉस है, इसको कोई नहीं भर सकता। तो ये इसके लिए जिम्मेवार तो स्टेट है ना। स्टेट ने अब वो हमें कहे कि आप कुछ करप्ट लोग, कुछ जो धांधलियाँ करके आ रहे हैं उनको लगने तो, तो आप चुप रहो, वो हमसे नहीं। आप ईमानदारी ईमानदार लोगों को लगा दो, हम चुप रहेंगे, हम क्यों बोलेंगे। हमने तो अपॉर्चुनिटी दी कि आप सब इंस्पेक्टर का पेपर करा लो, ईमानदारी से करा लो, हमें कुछ नहीं। लेकिन उसमें भी पता चल रहा है कि लोगों ने स्कैम किए हुए हैं, लोगों ने सिस्टम मिररिंग ऐप यूज़ करके कुछ एग्जामिनेशन सेंटर है जिनके नाम हमने भी डिपार्टमेंट को फॉरवर्ड किए हैं, जहाँ उन्होंने बेनिफिट लिए हैं, अनड्यू बेनिफिट उनको मिले हैं। बाद में एलजी साहब ने भी शायद उसके बाद ही इंक्वायरियाँ हुई है और एलजी साहब ने खुद कहा है कि इनका पेपर शुरू के पाँच मिनट के लिए इनसिक्योर था सिस्टम।
अभी सर जाते हुए मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा आखिरी सवाल कि कई चीज़ें होती हैं स्कैम में सामने आती हैं, कहीं पीछे जो लोगों को पता नहीं होता कि एक जैसे कि एक बच्चा एग्ज़ाम दे रहा है, वो एवरेज अमाउंट तीन सौ या चार सौ का फॉर्म भर रहा है, तो वो सारा कलेक्शन अभी JKSSB के पास पड़ा होगा, तो वो मतलब कितना आप, आपके हिसाब से?
JKSSB मैंने अभी थोड़े दिनों पहले एक ट्वीट किया था, JKSSB ने मतलब एक ऐसा वेंचर बन चुका है जो सिर्फ प्रॉफिट अर्न कर रहा है। इसमें अगर आप देखेंगे, मुझे मैं आपको एग्जैक्ट नंबर दे दूंगा। JKSSB ने पहले फॉर्म फीस होता था इसका 350, फिर इसका फॉर्म फीस बढ़ा दिया इन्होंने। इन्होंने बोला कि टू स्टेज पेपर है तो इसका फॉर्म फीस बढ़ेगा। तो मैं आपको बाईस तेईस का एक आंकड़ा देता हूँ, बाईस करोड़ twenty one crore eighty nine lakh ninety four thousand four hundred twenty nine, ये अमाउंट ये बाईस तेईस का, जिसमें I guess V L W वगैरह ये जो एप्लीकेशन हुए है ना, ये उसका है।
इक्कीस बाईस का, अच्छा बाईस तेईस का
इसके पहले चौदह करोड़ सैंतीस लाख थर्टी सेवन लाख इन्होंने इक्कीस बाईस में, बीस इक्कीस में ग्यारह करोड़ सिक्सटी तिरसठ लाख, उन्नीस बीस में इनका यही आया था बाईस लाख, बाईस करोड़ के आसपास। अब ये अमाउंट ये कलेक्ट कर रहे हैं, सारा इनके पास ऐसा मैं नहीं कहता, बट यही अमाउंट जाता है प्राइवेट कंपनियों को जो पेपर लेते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक मनी मेकिंग मशीन बना के रख दी है इन्होंने। अब बाईस करोड़ रुपए जब आपने कुछ भी नहीं किया, कोई एग्जाम नहीं दिया, तब का है, कहीं ना कहीं आपने ये चीज़ तो मतलब पिंच करती है ना। उसके बाद भी बाईस करोड़ लेने के बाद भी आप ट्रांसपेरेंसी इंश्योर नहीं कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप गलत कंपनियों को टेंडर देके उनसे कमीशन के बेसिस पे कुछ ले रहे होंगे या बेनिफिट ले रहे होंगे, कोई स्टेक ले रहा होगा, कोई कुछ कर रहा होगा, कोई अपने किसी किन को जॉब दिलवा रहा होगा, जैसे मैंने आपको इंश्योरेंस वाले सेक्टर में बताया।
So thank you so much Vinkal ji, आप आए। और क्योंकि अभी तक जो है हमारा यूथ इस JKSSB स्कैम और इस बीच घूमता जा रहा है और अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं मिल रही है।
ऐसा हुआ है।
बहुत सी ऐसी चीज़ें थी, बहुत से सवाल थे, बहुत आपने क्लैरिटी से उसके आंसर्स भी दिए। And thank you so much for coming.
Thank you, आपने मुझे जो यहाँ अपना वर्जन रखने का एक मौका दिया, क्योंकि सभी लोग ऐसे होता है कि कुछ अगेंस्ट है कुछ फेवर में। अगेंस्ट जो हेटर्स हैं वो अपना काम कर रहे हैं, जो सपोर्ट में है वो अपना काम कर रहे हैं, हमें अपना काम करना है। लेकिन आपने मौका दिया यहाँ बोलने के लिए, शुक्रिया।
तो कैसा लगा आपको हमारा आज का पॉडकास्ट? उम्मीद करते हैं आपको बहुत पसंद आया होगा।
तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव, नॉलेजेबल, एंटरटेनिंग पॉडकास्ट के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।